हेई welcome back to our channel दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बात आउंगा how to reset phone setting किसी भी वज़ा से अगर आप अपने phone setting को reset करना चाहते हो तो कैसे करेंगे तो सबसे पहले आपको phone में setting में जाना है phone के setting में जाने के बाद धीरे-धीर स्कॉल करके नीचा आएंगे उसके बाद apps में जाना है फिर मनें उस पर क्लिक काना है next यह पर आपके समने सारे application का लिस्ट आ जाएगा आप उपर में जो settings पर दीक रहा है इसके ऊपर क Lunch कर करने के बाद settings option आ गया है तो settings पर क्लिक करना है उसके बाद यहां से settings का सारे data को delete करना होगा तो यह पर clear all Matter पर क्लिक करके settings का सारे data को delete कर दीजिए अगर इस process को प्रोएक करने से आपका समसा ठीक हो जाते है तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं हुआ तो आप second step को follow कीजिए second step को follow करने के लिए फिर से आपको phone के settings में जाना है settings को खोलने के बाद उपर में आपको search बाद देखने के लिए मिलेगा यहां पर search का नहीं factory reset तो आप देख सकते हो factory reset का option आ गया है तो उसको पर हम click करेंगे factory reset के अंदर आपको कुछ इस तरह के interface देखने के लिए मिलेगा आपके phone में जितने सारे account, contact, photos, videos, apps बगरा जो भी है सब कुछ delete हो जाएगा और आपके phone पर पहले से जितने सारे default setting था और reset हो जाएगा तो mobile को reset करने से पहले आपके phone में साले data का backup ले लिजिए क्योंकि reset करने के बाद सबी data delete हो जाएगा तो phone को reset पानने के लिए areas all data के उपर click करेंगे next आपके mobile का lock screen का password एंटर करेंगे उसके बाद अगर आपके phone में MI account login है तो उसका भी password डानना होगा फिर next पर click करेंगे उसके बाद आपसे confirm किया जाएगा कि आप अपने phone से साले data को खोने के लिए तैयर हो यदि आपका उतर हाँ है तो next step का option दबाईए आपसे दुबाड़ा पुछ हो जाएगा कि आपने सबी data का backup लिया है यदि आपका उतर हाँ है तो ok पर click करें फिर पुछी समय में साले data डिल्ड हो जाएगा और आपके phone में जितने सारे default setting था ओ भी set हो जाएगा तो इस तरीके से आप आपना phone और phone का setting को reset कर सेकतो उम्मीद करतों कि ये वीडियो आपके लिए वहवात ही helpful था तो आमाणे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया